नमस्कार भारत की पहली सवाक चलचित्र आलम आरा एक बंजारन और एक राजकुमर की प्रेम कहानी है इसमें एक राजा और उसकी दो जग्रालू रानी है दिलबहार और नौबहार दोनों के भी जग्रा तब और बढ़ जाता है जब एक फकीर भर्षवानी करता है कि राजा का उतरदीकारी राजा की पहली पतनी नौबहार के गर्ब से जन लेगा गुसाई दिलबहार बदला लेने के लिए राज के प्रमुक मंतरी आदिल से प्यार की गुहार करती है जिसके साथ उसका विवाहित तरसंबन था पर आदिल उसके इस प्रस्ता को ठुकरा देता है गुस्ते में आकर दिलबहार जूटा एलजाम लगा कर आदिल को कारागार में डलवा देती है और उसकी पुत्रे आलम आरा को देश निकाला देती है आलम आरा को बंजारे पालते है युवा होने पर आलम आरा महर में वापस लोटती है और राज कुमार कमर से प्यार करने लगती है अंत में दिल बहर को उसके किये की सजा मिलती है आदिल की रियाही होती है और आलम आरा राजकुमार की शादी फिल्म में मस्टर विठल ने नायक राजकुमार कमर और जुवेदा ने नायक आ आलम आरा यू तो सबसे ज्यादा मसूर हुए थे फकीर के अपनी छोटी सी भूमिका में वजीर मुहम्मद खान। उनसे भारती चलचित्र में गायन का सुत्रपात हुआ और वो पहले गायक बन गए। क्योंकि पहले गायन सजीव होता था और संगीतकार पेनों के जुर्मुट के पीछे छुपकर अपने हर्मोनियम और तबले को बचाते थे। यह पासवगायन उस समय नहीं चलता था वहां सजीव रिकॉर्डिंग तरण ध्वानी प्रणाली और च्छाएंकर टेनर एकल प्रणाली केमरा से गोती थी। चौदा मार्च 1931 को परदर से थी। आदेशी रिरानी द्वारा निर्देशित और फिरोटसा मिस्त्रियम बहराम इरानी द्वारा संगीत बद्ध यह फिल्म जोसिप डेविट के पार से नाटक पर अधारी थी। इसका नुवाद मुंसी जही ने किया था। पहले आदेशिर रिरानी नायक नैका के रूप में महबूप खान और रूबी मायर्स को लेना चाते थे। रूबी मायर्स उस समय की सुपरस्टार ते जो बाद में सुलोचना के नाम से मसूर वी। और महबूख खान ने बाद में काल जाई फिल्म मदर इंडिया बनाई पर दोनों का उच्छारन हिंदी का सही नहीं था इसलिए उन दोनों को फिल्म में नहीं दिया गया आला मारा की अंतिम प्रतिश दो हजार तीन में तूने अंतिम कान में स्वाह होगी अब उसके मात और ये गाना बच गया है उसी गाने के साथ जुगलबंदी पेस कर रहा हूं कुभूल कीजिए अगर ताकत है गर देने की देदे खुदा के नाम पे प्यारे ताकत है गर देने की देदे कुछ चाहे अगर तो मांग ले मुझे से हिमत है गर लेने की लेले